मेयर दयाशंकर तिवारी ने मेडिकल में कोरोना वैक्सीन लगवाई है। वे अपनी निन्यानवे वर्षीय मां सरस्वती देवी, भाई व पत्नी के साथ पहुंचे थे। सभी ने वैक्सीन लगवाई है। इस दौरान डीन डॉक्टर सुधीर गुप्ता, वैद्यकीय अधीक्षक डॉक्टर अविनाश गावंडे व मनपा के सहायक वैद्यकीय अधिकारी डॉक्टर विजय जोशी उपस्थित थे। मेयर ने कहा कि वैक्सीन लेने से नहीं डरे, यह बिल्कुल सुरक्षित है। साथ ही उन्होंने नागरिकों से मास्क लगाने, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने और सैनिटाइजिंग व साबुन से की है। उन्होंने कहा कि कोविड 19 के बचाव के संदर्भ में जो दिशा निर्देश दिए गए हैं।
भारत सरकार के द्वारा कोविड 19 से लड़ने के लिए वैक्सीन लगाने की मुहिम भारत सरकार के नेतृत्व में जारी है और उसी क्रम में यहाँ nagpur शहर के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में वैक्सीनेशन का कार्यक्रम प्रारंभ हुआ है। जिस दिन पहले दिन 60 साल और 45 से 59 साल के कोमॉर्बिड पेशेंट को वैक्सीन लगाना शुरू हुआ, मैं उस प्रथम दिन ही यहाँ आया था। यहाँ बहुत बड़े प्रमाण में लोगों की भीड़ थी और मैंने आह्वान किया था कि जब भीड़ कम हो जाएगी उस समय मैं स्वयं वैक्सीन लगाने आऊँगा, कारण भीड़ को मैं और बढ़ाना नहीं चाहता। और लोगों से भी आह्वान किया था कि यहाँ भीड़ न लगाते हुए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करें, उसके बाद आए। अभी भीड़ संयमित है, लोग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, पहले दिन जैसी यहाँ भागदौड़ नहीं है। जो वैक्सीन यहाँ हमने लगाया है कोवैक्सीन है, इसको लेकर के देश में बहुत राजनीति हुई, बहुत उठा उथल पुथल हुआ, गलत गलत प्रकार की बयानबाजी हुई, लेकिन भारत के माननीय प्रधानमंत्री महोदय ने जब जिस दिन शुरुआत हुई उस दिन स्वयं एम्स में जाकर के कोवैक्सीन लगाया, उस दिन से सारे प्रश्नों के उत्तर अपने आप मिल गए। और हमने भी तय किया था कि हम भी देश के प्रधानमंत्री ने कोवैक्सीन लगाया है, इसलिए हम यहाँ लगाए गए। मेरी माताजी हैं, निन्यानवे वर्ष की उम्र है, उनके साथ में मेरा छोटा भाई, मेरी बहू, हमारे परिवार के 4 सदस्यों ने आज यहाँ पर वैक्सीन लगाया है। मैं सभी नगरवासियों से निवेदन करना चाहूँगा कि nagpur महानगर पालिका में कल 4 लाख वैक्सीन और आ गई है और 45 से ज़्यादा उम्र के नागरिक nagpur शहर में केवल 6 लाख है। ये सारी वैक्सीन आपके लिए आई है, इसके लगाने के लिए आपका रजिस्ट्रेशन करना नितांत आवश्यक है। महानगर पालिका और 10 नए केंद्रों का वैक्सीनाइजेशन केंद्रों का उद्घाटन कर रही है कि बड़े प्रमाण में लोग इसका लाभ ले सके और भीड़ ना हो। आप कृपया ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करें और इस वैक्सीनाइजेशन का लाभ ले और corona को पराजित करने में भारत सरकार के साथ में, महानगर पालिका के साथ में आप खड़े रहे, यही मैं निवेदन करना चाहता हूँ।